So hi my YouTube family, कैसे हैं आप सभी लोग? यार ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है और ये एक नॉलेज है और आपको सिखाने का एक तरीका Devratn Agrawal और Asia Telecom का। दोस्तों आपके पास मोबाइल आते होंगे जो लोगों में रीस्टार्ट होते होंगे, ऑब्वियस है। मैं पहले आपको बताना चाहता हूं कि लोगों में रीस्टार्ट का प्रॉब्लम बहुत सारी जगह से हो सकता है। ये प्रॉब्लम मेनली CPU, उसके पेयर EMMC UFS, तो ये तो यहाँ से तो होता ही है। वाटर डैमेज में ये प्रॉब्लम और भी कई जगह से बढ़ सकता है। ये प्रॉब्लम आपकी आईडी की लाइन से हो सकता है, बैटरी में, बैटरी से हो सकता है। सो रीस्टार्ट बैटरी में लगे पीटीसी रजिस्टर या रीस्टार्ट प्रॉब्लम काफ़ी जगहों से आपको मिल सकता है। बट अब अब आप कह रहे हैं कि सर मैंने अपना CPU रिबॉल कर लिया, आप कह रहे हैं कि सर मेरे EMMC ओके है, मैंने UFS मेरा ओके है और इसके हेल्थ ओके है, सारी चीज़ ओके है। आप कह रहे हैं कि सर मैंने सारी जगह चेक कर ली, कहीं भी शॉर्टिंग नहीं है, कहीं पानी नहीं दिख रहा है, ऐसा कुछ मतलब आपके हिसाब से। आप कह रहे हैं सर मेरा आईडी लाइन ओके है, उस पर जो जीआर आ रहे हैं वो ओके है, एमटीके में जो वोल्टेज आ रहे हैं वो ओके है। आप ये कह रहे हैं कि सर मैंने बैटरी चेंज कर ली है, फिर भी मेरा सेट रीस्टार्ट कर रहा है, CPU रिबॉल कर दिया, सब कुछ कर दिया, सब कुछ कर दिया, पावर आवर चेक कर ली, तो फिर भैया प्रॉब्लम है कहाँ? तो चलो प्रॉब्लम को फाइंड आउट करते हैं। दोस्तों ये आपको जो मैं तरीके दे रहा हूँ ये कोई डायरेक्ट सोल्यूशन नहीं है, पहली बात, क्योंकि we don't believe in direct solution. We are the kind of institute, हम लोग वैसे इंस्टीट्यूट नहीं हैं जो स्टूडेंट को डायरेक्ट सोल्यूशन देने को बातचीत कहें कि भैया हम तो तुम्हें ऐसा सीख सिखा देंगे तो सीधे वो कैपेसिटर में जब मारोगे, क्यों इतना टाइम वेस्ट करो। नहीं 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 भैया, ऐसा नहीं है कि सीधे कैपेसिटर में एक फ़ोन में जंप हो जाएगा, बाकी फ़ोनों में क्या, आपको खुद सीखना है। क्यों अपने टीचर पर ज़िंदगी भर कंधों पर बोझ जैसे आप रहो, क्यों आप हर समय हर एक सोल्यूशन के लिए टीचर से कॉल करो, बात करो, व्हाट्सअप करो, आपको सोल्यूशंस आना चाहिए। अभी आप देखो ना, ये जो टीचर्स होते हैं, जो टीचर्स होते हैं वो कहाँ से लाते हैं? आपने कभी देखा क्या वो जेब से निकालते हैं? नहीं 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 नहीं। क्या वो घर से लाते हैं? तिजोरी से लाते हैं? <laughs> नहीं। क्या उनको कोई ऊपर से देता है? नहीं, वो निकाल लेते हैं अपनी समझ से। वही समझ आपको अपने पास रखना है कि भाई ये टीचर्स कैसे डायरेक्ट सोल्यूशन निकाल रहे हैं, भाई ये टीचर कैसे, ये टीचर कैसे बोल रहा है कि इस पर चेक करो, क्योंकि उसने उतनी थोड़ी बहुत मेहनत की है। वही मेहनत आपको करना है। आज मैं आपको ट्रिक बताता हूँ कि कैसे आप किस जगह पे मेहनत कर सकते हैं अगर आपका सेट लोगों पर आता है। अब बाकी आ, ये रिजल्ट आपको निकालना है। मैं जो ये बता रहा हूँ जरूरी नहीं है वहीं से आए, बढ़िया आप समझिए कि एक आपको रास्ता दिखा रहा हूँ, ठीक है। मैं नहीं कह रहा, ना ही साबित कर रहा हूं, क्योंकि जब तक मैं इसको खुद प्रैक्टिकल नहीं करूंगा मैं नहीं बता सकता कि यहां से, हाँ बट यहां से हो सकता है, तो ये आपको समझना है। तो इसके लिए आप क्या करना है, एक ओके बोर्ड को, दो बोर्ड आप यूज करना है, एक क्वालकॉम एक मीडियाटेक, मैं दोनों का बता रहा हूं, और दोनों ही बोर्ड में जहां जहां मैं अभी आपको जो जो आईसी बता रहा हूं उस आईसी पर थोड़ा सा काम करना चालू बोर्ड में, और आप खुद देखना है कि आपका सेट क्या लोगो रीस्टार्ट कर रहा है या नहीं।
ओके, मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा कि सर किस किस आईसी से किस किस को क्या क्या प्रॉब्लम गई और रीस्टार्ट की वजह आ रही है कि नहीं आ रही है। देखो दोस्तों, मैं फिर भी कह रहा हूँ, मैं मॉडल वाइज नहीं पढ़ाता, हमारा इंस्टीट्यूट CPU वाइज पढ़ाता है और डायरेक्ट सोल्यूशन में बिलीव नहीं करता। चलिए अब हम बात करते हैं, सबसे पहले हम एक क्वालकॉम की बात करते हैं। देखो क्वालकॉम में और या फिर हम बात करें मीडियाटेक की, आप सबसे पहले मैं एक डायग्राम निकालना चाहता हूं और ये डायग्राम मैं ओप्पो के किसी एक मॉडल का निकालना चाहता हूं। नोटिस कीजिएगा, यहाँ पर देखिए मैंने ओप्पो में एक डायग्राम ओपन करता हूं, ए वन के। ओप्पो का ए वन के जो मॉडल है दोस्तों, ये एक मीडियाटेक का मॉडल है और हम इसको ओपन करते हैं और इसमें जो टेबल है, हम इस टेबल को देखते हैं, देखिएगा। और इस टेबल में अकॉर्डिंग, इस टेबल में हमें समझना I2C line. Basically आपने I2C का नाम सुना होगा, inter integrated circuit. I2C supply एक ऐसी सप्लाई है जो हमारे मास्टर को खुद की अवेयरनेस कराती है। वो बताती है कि भैया मैं हूँ, आप आगे चलो, बिल्कुल आप आगे बढ़ो। जैसे एक कंपनी, एक एम्प्लॉय, एक जो एमडी होते हैं कंपनी के, मैनेजिंग डायरेक्टर होते हैं, जब वो आप उनको देखो हमेशा तो उनका ऑफिस सबसे आखिरी में क्यों रहता है, वो सारे अपने जितने भी जो एम्प्लॉयज़ हैं उनके बीच से निकलते हुए अपने ऑफिस में क्यों जाते हैं, क्योंकि वो हर जगह देखते हैं कि सारे एम्प्लॉयज़ आए हैं, काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। अगर क्योंकि उनका कोई भी एम्प्लॉय नहीं आया तो सपोज उनका एक सेक्शन बंद हो जाएगा, उस वजह से हो सकता है कंपनी रुक जाए किसी वजह, मान लो जैसे फाइनेंस डिपार्टमेंट नहीं आया तो आज सारी बिलिंग रुक गई, तो ले दे के पूरा आउटपुट तो रुकेगा ही ना। तो ये आपको समझना है और इसी चीज़ को मैं समझा रहा हूँ कि जो मास्टर है जब वो चालू होता है तो बहुत सारे स्लेव आईसीओ को अपने साथ I2C line के साथ जोड़ता है और बूटिंग सीक्वेंस के साथ वो ये देखता है कि भाई वो सारी जो आईसीयाँ हैं वो ओके है कि नहीं है। अगर किसी में प्रॉब्लम उसको मिलती है तो वो उस टाइम पर भाई अपना बूटिंग प्रोसेस को रीस्टार्ट कर सकता है कि भाई कोई बात नहीं, हो सकता है वो बंदा ना हो, अभी अगली बार आ जाए, अगली बार आ जाए, पर वो क्या होगा, सेट बार बार रीस्टार्ट करता रहेगा। चलिए तो हम यहाँ पर बात करते हैं, हम इस यहाँ पर हम इस अपने डायग्राम को ओपन करेंगे। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैंने जो ओपन किया है ये है ओप्पो का ए वन के मॉडल और ये मीडियाटेक का फ़ोन है। अगर मैं यहाँ पर अगर मैं यहाँ पर बात करूँ, मीडियाटेक का फ़ोन है, अगर मैं यहाँ पर बात करूँ, नोटिस कीजिएगा, ये देखिए यहाँ पर आपको ना पूरी एक टेबल दिखाई दे रही है। ये देखिए ये पूरी एक टेबल दिखाई दे रही है। ये टेबल क्या है? तो ये टेबल ही है आपका सोल्यूशन, जिसमें आपको खुद को सोल्यूशन निकालना है। आप भी अपना खुद का सोल्यूशन निकाल सकते हैं। एक मीडियाटेक का फोन उठा लो और देखो जल्दी जल्दी देख लो, मैं वीडियो बहुत शॉर्ट बना रहा हूँ, बहुत लंबा चौड़ा नहीं, आधे घंटे का नहीं, उस्तादों वाला वीडियो नहीं बनाना है मुझे।
और मैं ये कहना चाहता हूँ कि आपको कम समय में जल्दी जानकारी और एक अच्छी दे दूं और एक रिजल्ट वाली जानकारी दूं। आप एक क्या, क्या आप एक काम क्या कीजिएगा, आप एक मीडियाटेक का सेट उठाइए, एम टी के सेट, आप ये I2C टेबल के हिसाब से आप काम कीजिए। आप देखिए तो यहाँ पर I2C के टोटल नंबर्स लिखे हैं, ये उनके सिस्टम है, ये फंक्शन है, ये पार्ट नंबर है, ये उनके स्पीड है कि बेसिकली कौन सी I2C कितनी स्पीड में रीड राइट हो रही है, और ये उसके एड्रेस हैं। तो आप अगर I2C स्कैनर की बात करेंगे तो उस स्कैनर से आप इसके एड्रेस को भी आप किसी अच्छी कमांड टूल से भी निकाल सकते हैं। खैर, प्रोग्रामिंग के हिसाब से अगर कोई बच्चा आ, अच्छा एक प्रोग्रामिंग जानता है तो इसकी भी एक प्रोग्रामर बना सकता है। खैर, आप अगर बात करें तो हमारा सेट इन I2C पे काम करता है। अब मैं ये नहीं कहूंगा कि सारी की सारी I2C फेल हो जाए तो आपका सेट बूटिंग पे हो जाए। मैं बिल्कुल भी नहीं कहूंगा कि I2C 3 ही आपका बूटिंग सीक्वेंस में फेल होने पर रीस्टार्ट कर देगी। देखो, मुझे तो पता है कि किस पर क्या करेगी। मैं आपको मौका दे रहा हूं और आपको खुद को एक टीचर बनने का मौका दे रहा हूं। आज आप खुद सब एक टीचर बन सकते हैं। कैसे? एक फ़ोन उठाकर हर I2C की लाइन से जुड़ा हुआ हर एक कंपोनेंट को बस रिमूव करके ये चेक करना है कि वो I2C निकालने पर क्या मेरा फ़ोन जिंदा होता है या आपका रीस्टार्ट कर जाता है। तो आपको समझ में आ जाएगा, अरे भैया I2C 1 निकाला तो फ़ोन में कुछ नहीं हुआ, I2C 2 निकाला तो साला रीस्टार्ट करने लग गया। तो इसका मतलब ये है कि I2C मतलब इस सेक्शन में जब भी, भी fault आएगा, पानी जाएगा या ये लाइन या ये जो IC है या संबंधित सेक्शन है अगर किसी भी प्रकार से बंद हो गया तो मेरा सेक्शन रीस्टार्ट कर सकता है। भैया मिल गया आपको सोल्यूशंस। <laughs> दोस्तों, क्या ये वीडियो आगे बढ़ाने के लिए पहले प्लीज़ लाइक जरूर कर देना, और आप लोग देख रहे हो सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो ना, प्रॉब्लम यही है, नए नए वीडियो चूक रहे हैं और अच्छी अच्छी चीज़ें नहीं देख पा रहे हो। तो मैं तो डेली एक वीडियो देने का वादा किया है खुद से। चलिए सबसे पहले I2C 0 को देखते हैं। ये एक टच की लाइन की I2C है। फिर उसके बाद में I2C 1 को देखेंगे। यहाँ पर आप देखिए तो सेंसर्स आपको यहाँ पर दिखाई देंगे, अलग-अलग टाइप के सेंसर्स, जिसमें मैग्नेटिक सेंसर्स हैं, लाइट एम्बिएंट सेंसर्स है, प्रॉक्सिमिटी है, प्रेशर सेंसर्स है। अच्छा, आप जब इसको देखने जाओगे ना तो बहुत से सेंसर्स तो आपको एनसी मिलेंगे, मतलब वहाँ तो है होंगे, मतलब वहाँ जब देखोगे तो पैड बिल्कुल एनसी होंगे, ठीक है। I2C 2 आप देखें तो रियर कैमरा, अभी ये रियर कैमरा भी है, आप देखें I2C और अच्छा I2C 3 को हम देखें तो यहाँ पर देखिए ऑडियो पीए स्मार्ट, मतलब यहाँ पर एक स्मार्ट पावर एम्पलीफायर लगी है और बेसिकली यहाँ पर भी I2C लाइन गई है। अब आप देखें तो एनएफसी, एनएफसी आप देखें तो फोनों में शायद ही होती है, अगर होगी तो आपको देखना है, नहीं हो तो एनसी होगी। अब ऑडियो पीए का क्या सीन है, जैसे फॉर एग्जांपल मैं किसी एक लाइन को खोलूंगा, देखेगा। अब I2C 4 की हम बात करेंगे तो फ्रंट कैमरा, और I2C 5 की बात करेंगे तो सब PMIC। अब आप नोटिस करो इसके आगे लिखा हुआ है एक PMU और एक PD। PD का मतलब है फास्ट चार्जिंग। तो आप देखो तो एक I2C बेसिकली इसमें चार्जिंग की होती है। तो अगर मैं मेन मेन I2C की बात करूं तो भैया rear camera, front camera, sensors, हाँ जी, ऑडियो, और आपकी चार्जिंग, और चार्जिंग में अगर आपकी फास्ट चार्जिंग आईसी है तो उसमें जुड़ जाएगी। अब फास्ट चार्जिंग आईसी कोई सी भी हो सकती है दोस्तों, वो एसएमबी हो सकती है। फास्ट चार्जिंग आईसी मतलब फास्ट चार्जिंग आईसी आपको तो पता ना आपके सेट में फास्ट चार्जिंग कैसे होती है, या तो टर्बो चार्जर अलग से जिसमें डी प्लस डी माइनस या डी प्लस डी माइनस ही संबंधित कोई भी एक अलग आईसी, जैसे लॉजिक सी, तो लॉजिक आईसी जैसे बेसिकली हमारे फ़ोन में जुड़ जाती है टाइप सी कनेक्टर के साथ में, तो वो रैंडमली कुछ ही सेट में आती है। अगर आप ढूंढ सकते हैं तो उसको भी ढूंढिए। अभी क्या है, मान लीजिए आपका फ़ोन ऑन हो रहा है, one two three four five, suppose six number पे एक आई टू सी है, तो वो वन को क्लिक, भाई ये ओके आगे बढ़ो, टू को क्लिक, ऐसे करके जैसे वो सिक्स पे पहुंचा तो देखा भैया ये सेक्शन तो मरा पड़ा है, तो वो क्या करेगा, वहीं से रिटर्न हो जाएगा, मतलब रीस्टार्ट हो जाएगा। तो आपको समझना ये है कि आपके सेट में आई टू सी की लाइन है सारी ओके होना। अब देखो सारी बोल रहा हूँ जरूरी नहीं है, मैं यही कह रहा हूँ कि मैं चाहूँ तो आपको बिल्कुल वही आई टू सी बता सकता हूँ जिससे फ़ोन रीस्टार्ट करता है। तो भाई मैं क्यों आप यहाँ अपना नॉलेज दूँ फ्री फोकट में, क्योंकि फ्री की कोई वैल्यू नहीं होती है। तो इसलिए मैं आपको खुद ज्ञान दे रहा हूं कि जाओ उठाओ फोन और एक एक आई टू सी लाइन को चेक करो, खुद रिमूव करके उसको तोड़ो। लाइन को कैसे तोड़ोगे भाई, सेक्शंस को बंद करके। अब देखो कैसे, फॉर एग्जांपल मैं इस एग्जांपल देता हूं। मान लेते हैं जैसे आप ऑडियो पीए पर आप काम करना चाहते हैं। अभी अपन क्या करते हैं, ऑडियो स्मार्ट पीए, अपन आई टू सी थ्री को क्लिक करते हैं और आई टू सी थ्री को अपन यहां पर निकालेंगे। नोटिस कीजिएगा, तो मैं यहां पर आई टू सी थ्री को यहां पर सर्च करता हूं या ऑडियो पीए को यहां पर सर्च करता हूं, स्मार्ट पीए को, ठीक है। सो ये यहाँ पर देखिए आई टू सी थ्री, तो यहाँ पर मैं जूम करूंगा तो यहाँ पर आपको, यहाँ पर भी टेबल पे आपको ये आई टू सी लाइन देखने को मिलेगी। इसमें आई टू सी लिख देता हूं, हमको आई टू सी थ्री देखना है भाई, राइट। अभी क्या है यहाँ पर ऐसी है ना, तो आप देखिए, ये देखिए ये सारी आई टू देखिए। अब यहाँ पर नोटिस कीजिएगा तो वहां पर आई टू सी जो मेन टेबल है, अब इसी सेट में अगर हम अब इसके आईसी के हिसाब से काम करें तो देखेंगे कि एक्चुअल आई टू सी मेरी कहाँ है। तो आई तो देखिए इसमें I S C L S D I two C zero touch में है, आई टू सी वन सेंसर्स में है, वही ये तीन चार सेंसर मैग्नेटिक सार, ठीक है, ए एल एस। और अगर हम बात करें I two C two rear camera, I two C three L C M bias मतलब होता है आपकी display graphics I C fifteen volt dedicate section plus five minus five, और इसमें ओप्पो वीवो में plus six minus six. Axial की बात करेंगे फ्रंट कैमरा, एक्स फाइव की बात करेंगे sub power IC in the charging one, तो चार्जिंग मतलब मेन चार्जर भी हो सकता है और आपका टर्बो चार्जर भी हो सकता है। सो दिमाग में ध्यान रखना। अब यहाँ पर बात करो तो इस फोन में ना स्मार्ट पीए है ही नहीं, तो ये देखने की बात है। वो टेबल में तो उन्होंने दे दिया कि भैया मुझे ऐसा बनाना है, पर जब बात CPU वाइज आई तो उन्होंने बोला कि भैया इतने इतने में दिया है। अब जैसे फॉर एग्जाम्पल हम बात करते हैं सेंसर्स में जाते हैं, है ना, सब पीएमआई में भी जा सकते हैं। सो हम एक सेंसर में जाते हैं और जल्दी से आपको बताते हैं कि आप इसको कैसे चेक कर सकते हैं। मान लीजिए मैं एस एक्सी एस सी एल वन पे जाता हूँ और एक्स सी एल वन में जैसे मेरा एक ही आईसी लगा है, ये मैग्नेटिक सेंसर है। अब ये आईसी मेरा, अगर मैं यहाँ पे बात करूँ, ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर दिखाता हूँ, देखिए तो ये आईसी मेरा इधर लगा हुआ है, ये एक मैग्नेटिक सेंसर है और ये मेरा यहाँ लगा है। अगर मैं इसको रियल में दिखाऊं तो मैं आपको यहाँ बोर्नियो से आई थिंक दिखा सकता हूँ। सो नोटिस करो, ये देखो बोर्नियो में आप देखिए तो ये आपका मैग्नेटिक सेंसर इधर है। अब अगर मान लो इस आईसी को निकालो, यही चेक करना है आपको, मुझे बताना है, मुझे आपको नहीं, मैं तो आपको रास्ता दिखा रहा हूं, मैं आपको एक पूरा सोल्यूशन देना चाह रहा हूं, एक डायरेक्ट सोल्यूशन वाली टोपी नहीं, समझ में आ रहा है। सो, मैं चाह रहा हूं कि, क्योंकि कई बार क्या हो सकता है पतरा निकालने से समय ये आईसी टूट जाए, हो सकता है, हो सकता है आपका सेट लोगों पर रीस्टार्ट हो, हो, हो सकता है कुछ भी ना हो। तो आप मुझे प्लीज कमेंट करके बताएं कि सर ऐसा होता है कि नहीं होता है, और नहीं होता है तो आपको क्लियर हो जाएगा कि भैया मैग्नेटिक सेंसर से तो कोई प्रॉब्लम नहीं आती है, अभी नेक्स्ट टाइम कभी भी कोई फोन आए तो मैग्नेटिक सेंसर चेक नहीं करना है, और अगर प्रॉब्लम आ गई तो मिल गया सोल्यूशन। समझ में आ रहा है? तो यहां पर हम बात करेंगे या आईसी ब्रेक हो सकती है, इस आईसी पर कुछ वोल्टेज होते हैं जो हमें वोल्टेज समझना है। तो नोटिस कीजिएगा, अगर मैं यहां पर वोल्टेज को समझता हूं, देखिए तो जैसे ही मैं इसको जूम करूंगा तो इसके वोल्टेज पर ध्यान दीजिएगा। क्या होता है कि जरूरी नहीं है दोस्तों कि I2C लाइन वहां से पहुंचे। I2C कोई पटरी नहीं है ट्रेन की कि भैया पटरी लगी है ठीक है भाई, पटरी पर ट्रेन भी दौड़ना जरूरी होती है, और वो ट्रेन होती है उसकी पर्टिकुलर आईसी, जस्ट जस्ट लाइक है ना R F F E. R F F E क्या है? आर एफ एफ ई जो एक तरह का एच डी एस सी एल जो लाइन है फ्रिक्वेंसी की, आप A P T module I C को निकालोगे तो आपका नेटवर्क चला जाएगा, आप लगाओगे तो नेटवर्क आएगा। क्यों? क्योंकि आईसी सेंस होना बहुत इंपॉर्टेंट है। लाइनें सिर्फ जिया दें सही, इसका मतलब जरूरी नहीं है कि आपका काम हो। देखिए यहां पर आप देखो तो इस कैपेसिटर में ना चार बेसिकली 1.8 वोल्ट आ रहे हैं, और यहां पर आपका I to C line आ रहा है, और ये लाइन वी एस एस मतलब ग्राउंड है। तो basically V S S technical form में आपको तो पता ही होगा ग्राउंड होते हैं। आप क्या कर सकते हैं, आप इस वी, आप इस कैपेसिटर को शॉर्ट कर सकते हैं। आप क्या कर सकते हैं, आप इस आईसी को निकाल सकते हैं। ऐसे ही चेक करते हैं टीचर्स। <laughs> सो, uh, ये है मीडियाटेक के बारे में। अब मैं मीडियाटेक में और जाता हूँ, देखिए ध्यान दीजिएगा, मेरे पास एक मीडियाटेक का रेडमी नोट 9, अभी मैं आपको यहाँ दिखाना चाहता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पर I2C लिखा है, समझिएगा, मैंने यहाँ पर I2C लिखा है। अब थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, मैं, मैं चाहता हूँ कि मैं आपको पूरा सोल्यूशन दूं, पर मैं चाहता हूँ कि वो सोल्यूशंस भी आप निकालें, राइट। तो क्योंकि हम यही चाहेंगे कि आपसे काम जाए ना, तो आप अगर हर चीज़ को अच्छे से पढ़ेंगे तो आप सारे सोल्यूशन निकाल सकते हैं। आप देखिए ये जो सर्किट है ये भी एक मीडियाटेक का सर्किट है और यहाँ पर हम बात करेंगे तो S C L zero, S C L one, S C L two, ये एन एफ सी में गया रहा है, एस सी एल फोर, यहाँ पर देखिए दो एस सी एल यहाँ पर एन सी है। अब ये दो एस सी एल कौन से हो सकते हैं, कोई भी हो सकते हैं, जो हो सकता है इस सेट में आई सी नहीं लगाई हो, एस सी एल सेवन। तो अभी अपन क्या एक एक एस सी एल को जल्दी जल्दी चेक करते हैं और देखते हैं कि कौन सा एस सी एल कहाँ जा रहा है। सपोज अगर हम एस सी एल वन पे गए और अगर हम यहाँ पर चेक किए तो एक्स सी एल वन आप देखिए तो ये मेरा जा रहा है ग्राफिक्स आईसी में। तो भैया ग्राफिक्स आईसी निकाल दोगे तो पता ही नहीं चलेगा कि सेट लोगों पर भी आ रहा है कि नहीं, <laughs> तो ये मत निकालना। हाँ, अगर इस लाइन पे कोई सीरीज में रजिस्टर लगा है तो निकाल देना, क्योंकि ये एक मीडियाटेक है तो पुलअप रजिस्टर तो नहीं लगा होगा। और मुझे कमेंट करके बताओ किस किस को जानना है कि मीडियाटेक में पुलअप रजिस्टर क्यों नहीं होते, राइट। तो भैया ये है आपका डिस्प्ले ग्राफिक्स आईसी। तो एक आई टू सी हमें यहां मिल गया और ये मिल गया हमें एस सी एल जीरो। चलिए अगला, इसी एस सी एल जीरो को आगे बढ़ाते हैं। क्या ये, अच्छा ये दो आईसीओ में जा रहा है, मतलब ये दो आईसीओ को साथ में डिटेक्ट कर रहा है साइमल्टेनियसली एक साथ, लाइट सेक्शन और ग्राफिक सेक्शन, राइट। ठीक है, आगे जाएंगे। अब एक्स सी एल वन की बात करेंगे तो ये मे बी कैमरे वैमरे में जा रहा होगा आई थिंक ज्यादातर। ये देखो सेंसर्स में जा रहे हैं, तो यहां पर आपको सारे सेंसर्स मिल गए। ये साठ सेंसर्स है, ठीक है, और ये मैग्नेटिक सेंसर्स है, ये आपका ए पी ए एल एस है, ambient light sensor, proximity sensors है। तो आप यहां पर चेक कर सकते हैं बिल्कुल, ठीक है। अब एस सी एल टू की बात करेंगे तो यहां पर आप देखो तो ये पुलअप रजिस्टर है जो कि एन सी है, ठीक है। क्यों मैं बताऊंगा, आप मुझे कमेंट करके बताइए। ये आपका जा रहा है कैमरे में 48 मेगापिक्सल्स मेन मोनो कैमरा, ओहो, ठीक है, और रियर कैमरा, दो कैमरे में जा रहा है सर, ठीक है। और एनएफसी तो छोड़ ही दो। एस सी एल फोर देखो, ये भी कैमरा में जा रहा होगा आई थिंक। तो ये फ्रंट कैमरा 13 मेगापिक्सल्स का, ठीक है, और ये 2 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा, और ये 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा, ठीक है। और ये जा रहा होगा चार्जिंग में। तो ये आपका देखो ये सीसी लॉजिक। अब सीसी लॉजिक क्या है? सीसी लॉजिक आपकी फास्ट चार्जिंग आईसी हो सकती है। क्यों हो सकती है? क्योंकि दोस्तों ये बेसिकली आप देखो तो सीसी वन, सीसी टू ये आप देख रहे हैं यहाँ पर, तो ये चार्जिंग की सप्लाई यहाँ पर जुड़ी हुई है। अब टाइप सी के कुछ प्रोटोकॉल्स होते हैं, वो प्रोटोकॉल्स आपको समझना बहुत ज़्यादा जरूरी है। आप इस आईसी को निकाल के देख लो, आप देखो ना यार, इस आईसी को निकाल लो और चार्जर लगाओ और देखो कि क्या होता है, फोन ऑन होता है नहीं होता है, चार्ज होता है नहीं होता है, आपको खुद सब कुछ पता चल जाएगा। अब यहाँ पर देखो तो यहाँ पर अब जरूरी नहीं है कि ये आईसी बेसिकली इसमें ये लाइन पूरी पहुंचे तो ही आपका होगा। हो सकता है ये आईसी भी डेड हो, फॉर एग्जांपल इस आईसी में वीडीडी नहीं आ रहा हो, या इस आईसी में किसी प्रकार की कंट्रोलिंग, किसी प्रकार की भी कंट्रोलिंग प्रोटोकॉल निकल गए हो, जैसे आपने चार्जर में देखा, जैसे बीक्यू में लगा तो ना सीई चार्जिंग इनेबल, वैसे ही यहाँ पर यहाँ पर इसको लो किया गया, जिसको लॉजिक हाई लॉजिक लो जिसको समझ में आता है वो समझ जाएगा। और अगर मैं बात करूं दोस्तों, इस आईसी का सही होना जरूरी है S C L S D के। अगर इस आईसी में कुछ प्रॉब्लम जाए गई तो भी आपका हो सकता है कि ये प्रॉब्लम लोगो रीस्टार्ट का करे, ठीक है। तो बिल्कुल आईफोन में भी सेम ऐसा ही होता है, बिल्कुल आईफोन में भी सेम ऐसा ही होता है। यहाँ पर नोटिस कीजिए, तो बिल्कुल आईफोन में भी दोस्तों सेम ऐसे ही होता है। जब भी, भी आप आईफोन के अगर प्रोटोकॉल समझें तो आईफोन में के जो I2C हैं, आप आईफोन के एक I2C रजिस्टर को निकाल दो, फॉर एग्जांपल I2C 0 और ये निकाल दो आईफोन 6 में, तो आप देखोगे तो आपको क्या एक रिजल्ट मिल जाएगा, वहीं पे पता चल जाएगा कभी भी रीस्टार्ट आया तो भी I2C चेक करना है। इवन आप उसको चाहो तो जब आप उसको फ्लैश करोगे तो वहाँ पे एरर भी आपको शो होगा कि कितने परसेंट पे क्या एरर है। तो बेसिकली आपको इस तरह से काम करना है। तो आई होप कि मैंने आपको एक जानकारी दी हो। मैंने यहाँ पर क्वालकॉम और मीडियाटेक दोनों में बताने की कोशिश की है। अभी यहाँ पर मैंने हाँ, क्वालकॉम की बात करते हैं तो जल्दी जल्दी से हम क्वालकॉम की बात करते हैं। अभी ये हमें मीडियाटेक है तो मैंने यहाँ पे लिखा I2C, देखिए अब ये क्वालकॉम है, अब यहाँ पे I2C लिखा है, नोटिस कीजिए, और अलग अलग टाइप के I2C यहाँ पर मिल रहे हैं। मैं चाह रहा हूँ कि अगर मुझे टेबल मिल जाए, नहीं मिलेगी तो भी मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मैं एक एक आईसी को यहाँ पर ढूंढ सकता हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल एक I2C यहाँ पे सेंसर में जा रहा है तो सेंसर निकाल के चेक कर लो भाई फोन रीस्टार्ट कर रहा है कि नहीं कर रहा है, क्या दिक्कत है। हाँ, और I2C देखें, ये सेंसर है, ALS है, इसको निकाल के चेक कर लो फोन रीस्टार्ट कर रहा है कि नहीं कर रहा है। और आप देखें तो यहाँ पर अलग अलग चार सेंसर में जा रहा है I2C, तो देखिए अलग अलग यहाँ पर I2C आपको देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। कैमरे के I2C हैं, इसके I2C हैं, यहाँ पर नोटिस करो। और इवन चार्जिंग के भी हैं, इसमें I2C होंगे। अभी आप बोलेंगे सर इसमें चार्जिंग की आईसी नहीं है, भाई जिसमें चार्जिंग आईसी नहीं होती है वो पावर के अंदर चार्जिंग होती है। आपको बस चार्जिंग आईसी हुई पहचानना आना चाहिए। भाई यूट्यूब तो छोड़कर किसी क्लास को ज्वाइन करो और किसी बेहतर क्लास को ज्वाइन करो। मैं नहीं कहूँगा कि Asia Telecom में आ जाओ, भाई मैं अपने आप को ये नहीं बोलूँगा कि मेरे पास से आओ मेरे पास से ऐसा ज्ञान मिलेगा, नहीं सर, ज्ञान बहुत अच्छे हैं, सबके पास है, आपको चूज़ करना है कि कौन आपके लंबे समय तक साथ देगा, बस इतना है मैटर ये है। और आपको सही नॉलेज के साथ में कहीं ऐसा तो नहीं है कि डायरेक्ट सोल्यूशन वाला कोई मिल जाए। और दोस्तों कहीं भी जाइए इस दुनिया में, किसी को भी सिलेक्ट कीजिए, कोई लोभ लालच से मत कीजिए, क्योंकि अगर कोई आपको लोभ लालच देता है तो मुझे लगता है कि आपको एक सही अपना भी चुनाव करना आना चाहिए। तो लोभ लालच जैसे मल्टीमीटर फ्री दे दूंगा, लोभ लालच जैसे सीडी दे दूंगा, ये दे दूंगा, <laughs> हालांकि अब ऐसा नहीं होता है, बट फिर भी आपको अपना विवेक यूज़ करना है। सर फ्री Hostel Free कर दो, सर मैथ्स फ्री कर दो, यार ये बहुत छोटी छोटी सी बातें हैं।
सीखने जा रहे हो, आप सोचो इतना पैसा लगाने के बाद भी अगर आप सीखे नहीं तो क्या आपको क्या आपको मिलेगा। तो मैं यही चाहूँगा और मैं उन भाइयों से भी बोलूँगा कि जो किसी इंस्टिट्यूट में गए हैं तो आप ऐसे दस दस इंस्टिट्यूट में मत भटको, उन्हीं इंस्टिट्यूट के फिर से बात करो कि भाई सर हमें ये ये प्रॉब्लम है, आपको बैकअप क्लास मिलेगी ही मिलेगी। और दोस्तों अपने गुरुओं को या किसी भी इंस्टिट्यूट से पढ़े हो उनको बुरा भला बोलने से आपकी ज़िंदगी नहीं बनने वाली। ना ही अपने आप अपने साथी की बात सुनकर गुरु को बोलोगे तो आपका साथी थोड़ा ना आपको अपडेट करने वाला है, अपडेट आपको आपका गुरु करने वाला है। आपको रिश्ते उनसे बनाने हैं और गुरु और शिष्य का रिश्ता हमेशा एक सम्मानीय रिश्ता होता है। आपको आदर से बात करनी है, कोई भी चीज़ मांगते हैं रिक्वेस्ट करके, बदतमीजी से कोई भी चीज़ नहीं मांगी जाती। मैं सारे इस इंस्टीट्यूट की तरफ से आपसे बात कर रहा हूँ, तो आप एज अ स्टूडेंट भी समझो कि आप अगर सही तरीके से बातचीत नहीं करोगे तो सामने वाला बंदा क्यों बात करेगा, वो तो आपसे सीनियर है, आप तो इस फील्ड में नहीं हो, वो तो इस फील्ड में कई सालों से हैं। तो आपको अगर उससे काम निकलवाना है तो बहुत प्यार से बात कीजिए। और क्या दिक्कत है, आप उससे ज़िंदगी भर कनेक्ट रहना चाहते हैं, आप अपने माँ बाप से तो प्यार से बात करते हैं ना, ये बोलते हैं ए खाना दे, ए ये दे, ऐसा तो नहीं बात करते ना। तो मैं यही चाहूँगा कि स्टूडेंट भी कुछ समझें और किसी अपने ही अगल बगल के उन लोगों के बहकावे में आके अपने पैरों पे कुल्हाड़ी मत मारें। और ये सॉल्यूशंस कैसा लगा मुझे बताइए। आपने I2C लाइन को अब ढूंढना है, जब भी, भी आपका साइड लोगो रीस्टार्ट करे, बट पहले बार ही मत चले जाना। <laughs> ये मत सोचना कि सर मेरा पास फ़ोन आया मैं क्या करूँ, कौन सी I2C निकाल, नहीं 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 सर, फ़ोन रीस्टार्टिंग का प्रॉब्लम 99% EMMC की वजह से होता है। फ़ोन रीस्टार्टिंग का प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा परसेंट, अगर मैं बात करूँ 99 90% आईडी की लाइन से होता है, बैटरी की वजह से होता है। तो रीस्टार्टिंग का पर्सन भाई हो सकता है कि आपका CPU रिवॉल्व करने से आपका वो ओके हो जाए। तो ये सारी चीज़ें ना फ़ोन में फॉल्ट में ये प्राइमरी है। I2C तब आप देखिए जब आपके फ़ोन में वाटर डैमेज हो और वाटर डैमेज की वजह से आपका फ़ोन रीस्टार्ट कर रहा हो, तो मे भी हो सकता है कि कोई ना कोई, क्योंकि ये लाइनें कैसे ब्रेक होंगी, इनके ब्रेक होने के दो वजह हो सकते हैं। पहला, फ़ोन गिरने की वजह से तो हो सकता है कि लाइन ब्रेक हो गई हो, को दूसरा वाटर डैमेज की वजह से हो सकता है कि कोई लाइन आपकी सड़ी गई हो, मतलब कोई कंपोनेंट सड़ गया हो और उसका जीआर खत्म हो गया, तो ये आपको देखना है। या कोई आईसी में पानी लग गया जिसकी वजह से उसका टोटली वो काम करना बंद कर दिया है। सो कैसा लगा ये वीडियो? लंबा तो हो, हो गया है लंबा, थैंक यू थैंक यू कहना चाहूँगा यार आप सभी लोगों को, इतने लंबे समय तक आप लोग जुड़े रहे। कुछ लोग तो दो मिनट में ही खिसक गए होंगे, पर कोई बात नहीं, जो लंबे तक टिके रहे उन्हें कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो सीखा होगा। और इस चैनल को सब्सक्राइब करके जाना, क्योंकि अगले दिन भी एक नया वीडियो लेके आऊँगा। और सबसे यही कहना चाहूँगा कि यार अपने काम को फोकस करो, अपने हर दिन को ध्यान पे दो, अपनी दुकान को छोड़कर सामने वाले की दुकान पे झांका टाकी झांका करोगे तो पैसे ज़िंदगी नहीं बनने वाली। तो अपनी दुकान पे देखो कि मैं अपनी दुकान को कैसे आगे बढ़ाऊं, खुद पे ध्यान दो। दूसरों पे ध्यान देने से ना दूसरों का कुछ बिगड़ेगा बल्कि तुम्हारा वक्त का नुकसान होगा। समझ सकते हो तो समझ लो। Thank you very much, all the best, और प्लीज़ लाइफ में पॉजिटिव रहो और मेहनत करते रहो। Thank you very much.
आठ घंटे की Class चलती है घंटे की?
बारह घंटे।
बारह घंटे होता है Class? तो आज आपका आपका फेवरेट सब्जेक्ट क्या था आज?
CPU reballing.
CPU CPU mount remount. अच्छा, किस किसने करा ये? सबने करा?
Yes sir.
एक बार करा कि बार बार करा? कोई तुक्के में लगी क्या ऐसी? तो देव सर ने बोला था यहाँ आपका कि तीसरे दिन पावर।
परफेक्ट। Yes
तीसरे दिन पावर किस किसने करा था? सबने किया था?
Yes sir.
और चौथे दिन आपका CPU.
Yes sir.
तो चौथे दिन CPU सबका डन हुआ?
Yes sir.
सबका?
Yes sir.
आवाज नहीं आई?
Yes sir.
इधर?
Yes sir.
तो ये लाइट डन करके बैठे हैं आप।
Yes sir.
तो ये प्रोसेस आप कितनी बार किए हो? आज आज ईमानदारी
सर मैं
जी बोलिए।
आज मैं आज मेरा तीसरा चौथा दिन है Asia Telecom ज्वाइन होते हुए। आज मैंने six C six A four G mobile को CPU निकाल कर और डाला, ऑन भी हो गया, ऑन बोर्ड में से निकाल कर डाला हूँ, प्रॉपर तरीके से ऑन हो गया। इस ये वन टाइम में।
कितने बार में जब रन हुआ आपसे? पहले फ़ोन चालू था?
पहले फ़ोन चालू था, ऑन था।
और आपने CPU को माउंट माउंट किए?
यस।
फ़ोन फिर से चालू हो गया?
यस।
चलिए ठीक है, thank you.
Thank you the Asia telecom का एमडी सर को भी, प्रैक्टिकल कराने वाले सर को भी thank you, सारे सर को thank you, Asia telecom को thank you दे देते हैं।
हाँ जी बताइए।
आज हमारा चौथा दिन था Asia Telecom में। आज हमने मॉर्निंग में CPU रिबॉलिंग का, माउंट रिमाउंट का प्रैक्टिस किया पहले। बाद में हम लोग ने चालू हैंडसेट से CPU निकाला और वापस से हमने रिबॉलिंग करके लगाया और ये हमारा जॉब डन हो गया। आज तक हमने CPU पे कभी काम नहीं किया था, लेकिन ये फर्स्ट टाइम एक ही बार में डन।